न्यूज़ीलैंड की PM देंगी इस्तीफा, कहा अब कुछ खास बचा नहीं। 2008 में लेबर पार्टी के टिकट पर संसद पहुंची। 2017 अगस्त में लेबर पार्टी 37 साल की उम्र में दुनिया में सबसे कम उम्र की महिला राष्ट्र प्रमुख बनी। 2018 में जेसिंडा दूसरी ऐसी राष्ट्राध्यक्ष बनी जिन्होंने पद पर रहते हुए बच्चे को जन्म दिया। बच्चा लेकर UN पहुंची। प्रधानमंत्री रहते एपी वेलिंगटन न्यूज़ीलैंड की प्रधानमंत्री जेसिंडा अर्डर्न ने अपने इस्तीफे की घोषणा कर दी है। जेसिंडा ने कहा, मेरे लिए यही समय है। मेरे पास अगले चार साल के लिए कुछ खास नहीं है। अर्ड्न 7 फरवरी तक लेबर पार्टी की नेता के पद से इस्तीफा दे देंगी। इसके बाद उनके उत्तराधिकारी को चुनने के लिए वोटिंग होगी। न्यूजीलैंड में इस साल 14 अक्टूबर को आम चुनाव होने हैं। अर्ड्न ने कहा, मैं अप्रैल तक स्थानीय सांसद के रूप में बनी रहूंगी। मुझे बस इतना पता है कि मैं ऐसे तरीके खोजूंगी कि न्यूजीलैंड के लिए काम करना जारी रख, परिवार के साथ फिर से समय बिताने के लिए उत्सुक हूँ। उन्होंने कहा, मैंने उम्मीद की थी कि मुझे अपना बचा हुआ कार्यकाल पूरा करने की कोई वजह मिलेगी, लेकिन दुख की बात है कि ऐसा नहीं हुआ। अगर मैं अब भी अपने पद पर बनी रहती हूं तो इससे न्यूजीलैंड का नुकसान होगा। वह सैंतीस साल की उम्र में दुनिया की सबसे कम उम्र की राष्ट्र प्रमुख बनी थी। लोगों संग खड़ी दिखी। तीन को जन्म दिया तो दुनिया भर में पाकिस्तान की पूर्व प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो के बाद वह दूसरी ऐसी राष्ट्राध्यक्ष बनी जिन्होंने पद पर रहते हुए बच्चे को जन्म दिया था। जेसिंडा संयुक्त राष्ट्र की बैठक में अपने बच्चे के साथ दिखाई दी तो तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। साल पहले 2019 में जब न्यूजीलैंड में दो मस्जिदों पर हमला हुआ तो वह मुस्लिम समुदाय के मजबूती से खड़ी दिखी। एक गनमैन ने हमला करके इक्यावन लोगों की हत्या कर दी थी। इसके बाद जेसिंडा खुद पीड़ित लोगों से मिलने पहुंची थी और न्याय दिलाने की बात कही थी। तब उनकी तस्वीर दुनिया भर में वायरल हो गई थी।